Hello friends, welcome to PS Art, I am Leena Jain, in this channel we are going to learn graphic designing in Photoshop, so please subscribe to this channel and press the bell icon to get all notification of my new videos. आज का हमारा टोपिक है How to Design a Business Card, तो चलिए शुरू करते हैं, इस वीडियो में हम ऐसा visiting card बनाएंगे, या बिजनेस card भी बोल सकते हैं, तो चलिए, देखते हैं, new document open करेंगे, file new, यहाँ पे inch कर लेंगे, inch, यहाँ पे 3.5 देदेंगे, width, height 2, and resolution 300 रखेंगे, okay, यह हो गया, अब duplicate layer बना लेंगे, okay, अब इसको black color दे देंगे, ब्लैक है, यह, pen bucket to, यहाँ पे यह black उपर होना चाहिए, इसलिए, यह black हो गया, अब मैं, इसकी opacity काँ कर दोगी, इसको select करके करना, 90 रख जाती है, अब मैं, rectangle लोगे, यहाँ से, rectangle लोगे, अब मैं इसे color दे दूँगे, red, अब प्रेस्टराइज लाए है, यहाँ पर right click करेंगे, फिर एस्टराइज लेयर का option लाएगा, मैंने कर लिया, Ctrl T करेंगे, इसको select करने के नहीं, अब इसको track कर लेंगे, यह उपर दोगे, अब मैं इसके Ctrl T करूँगी, right click करूँगी, यहाँ पर, तो आप देख सकते हैं, यह option आएगा, इस पर click करने, अब आप जैसे चाहते हैं, इसको, आप जैसे चाहते हैं, इसको, आप जैसे ट्रैक कर दीजी, अब मैं इसे shadow देख सकते हैं, यहाँ पर राइट क्लिप करूँगी, यहाँ ब्लैंडिंग ओप्शन दिख रहा है, उपर, वहाँ पर जाओंगी, अब इसमें, ड्रॉप shadow में जाओंगी, आप साइज थोड़ी बढ़ा दूंगी में, इस्प्रेड कोपी बढ़ाओंगी दूड़ा, अपनो मुँँ है, 22 रती, साइज इसके, अब आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको शेडो देख रहे हैं अब मैं इस रेक्टेंगल को डूप्लिकेट लेयर बना वहाँ गोगी तो रेस्टराइज लेयर स्टाइल कर दोंगी पहले अब डूप्लिकेट लेयर अब मैं गुरूट्रोटीग करोंगी जिसको डूप्लिकेट रहे हैं इसको यहाँ पर सेलेक्ट रहें पर एक फिर कंट्रोटीग करोंगी अब राइट क्लिक इसको रिक्साट कर देख सेलेक्ट रहें यह होगे, second, अब मैं एक बार और करूंगे, duplicate layer बना लूँगे, अब Ctrl T, right click, और यह select, यह होगे, अब मैं लोगों जाओंगे, इन तेनों layer को merge कर लूँगे, मैं Ctrl को, अब इनको merge layers, अब आप देख सेलते हैं, एक एक, मैं आगे सब, desktop पे जाओंगे, लोगों, ड्रैग करूंगे, अब मैं text करूंगे, अब मैं text करूंगे, P, S, Art, मैं इसे अलब कलर हूंगे, राट दे देते हूं, Ctrl T करूंगे, इसे सेलेक्ट करने के लिए, अब मैं राइट क्लिक करूंगे, ब्लैंडिंग उप्शन में जाओंगे, और यहां पर, बैलन एंबोस करते हूं किसे, साइज थोड़ी बड़ा देते हूं, 13 बड़ा देते हूं, साइज थोड़ी चाता है, 10 करते हूं, अब ठीक है, अब यहां के, अब बाते हूं, अब लिना जान टाप करूंगे, करें अब देट प्रूल गरूँगे, इसको चोटा पताप दिम्यों और इसके, एक कुरूर करने के लिए, अब जाब लाट पर दोड़ी बड़ा आप, जाब दोड़ी जाए, इसे वाइट कलाते रहे हैं अब मैं आइकन लाओंगी यहां से राइट क्लिक करने कॉस्टम शेप टूल में जाओंगी अब यह कॉल का है पहले कॉल का देने दूंगे यहां पर सेथे खर्ड़ करके और यहां पर रेट लिए अब मैं इसको यहांसे वाइट कलर दे दिननी पहले पहले फिर रसिजार एट कोरें उलिए वाइट की नहीं जाओंगी अब मैं रहाइट क्लिक करूं हूं यह और रदेट सेल मैं इसे पहले लाइस्टराइज लाइस्टैल कर देती हुआ अब मैं दूसरा शेप एक और लाना चाहती हुआ इमेल का इसे लेक्ट कर लिया अब मैं आप लिए इसे इंटरेक्ट करना हुआ इसे भी पहले वाइट कल देदू नी फिर इसे रेस्टराइस करो नी इसे रेस्टराइज करो नी इसे ब्ल्टोर्टी करों इसे अब मैं एक और अच्छोटाबर नी धर कि एप्रोना आपालाए प्रीज जोलोपरी आप उसीट फ्रीज थे, लिवीज ग्रीज लिवेक्यों क्यों-क्यों था प्रीज भीज न्ट्रीज यह जाँ न्युटरीज लिवाटाओ अब में टेक्स्ट और यहाँ पर मेल डाविए डाविए एक्साम्पल शिफ्ट है तरहें ट्रीमाइ डॉट कॉन्ट्रोल टी अब में इसे छोटा को देएंगे हमें अब में लॉट इद लुट को हुट किया को अब में जद और यहां कảng Ctrl D करूंगी, अब जट छोटा करूंगी करूंगी प्रॉंगी तो दोस्तो आज के वीडियो में इतना ही